नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB computer. दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आपके जो भी एप्सन के PRINTER हैं, जैसे कि 130 है, 220 है और 210 है, 360 है, 380, 365, 405, 455, उसके जो बोर्ड है शॉर्ट हो जाते हैं, वो आप किस तरह से ठीक कर सकते हो और उनकी जो शॉर्टिंग है वो किस तरह से आप ठीक कर सकते हो। दोस्तों दोस्तों जो ये PRINTER मैंने बताए हैं उनके सेम इस तरह से बोर्ड होते हैं दोस्तों, बस बायोस का फ़र्क होता है दोस्तों। दोस्तों अगर आपका बोर्ड शॉर्ट है, शॉर्ट किस तरह से चेक करना आपने अपने अपने मल्टीमीटर को लेना है और जो हमारे ट्रांजिस्टर हैं उनके बीचों बीच हमने चेक करना है, बीच वाली लेग पे दोनों पे चेक करना है दोस्तों, इन पे चेक करना है। अगर यहाँ पर हमारी बीफ नजर आ रही है तो हमारा बोर्ड है शॉर्ट है दोस्तों। जो हमारा सबसे पहला स्टेप रहेगा, हमें मोस्पेड को चेक करना है दोस्तों, इस तरह से चेक करना है, ये तीनों पे हमने लगा के देखना है। अगर हमारे मोस्पेड है शॉर्ट दिखाई दे रहे हैं आपको, बीफ आ रही है यहाँ पे, तो हमें इनको निकाल देना है सबसे पहले। निकालने के बाद फिर हमें चेक करना है यहीं पर बीचों बीच में, अगर यहाँ पर भी दोबारा से हमें बीफ नजर आ रही है दोस्तों, हमें ये मोस्पेड डालने नहीं है पहले दोस्तों। अगर बीफ आ जाती है तो हमने क्या करना है, F1 को हटा देना है दोस्तों। जो हमारा F1 है, F1 का काम क्या होता है, हमारी जो पावर सप्लाई होती है लगभग 40 वोल्ट के आसपास, वो यहाँ पर आती है और यहाँ से यहाँ होते हुए यहाँ पर भी जाती है दोस्तों, और उसके बाद आईसी पे भी आती है दोस्तों, यहीं से आती है F1 की तरफ से दोस्तों। दोस्तों F1 के हटाने के बाद हमें चेक करना दोबारा से यहीं पर दोस्तों, ट्रांजिस्टर के बीचों बीच दोबारा से हमें चेक करना अपने बोर्ड को, इस तरह से चेक करना दोस्तों। अगर फिर भी बीफ आ रही है दोस्तों, फिर हमारा ये सेक्शन शॉर्ट होता है दोस्तों, या तो इस साइड से शॉर्ट होता है दोस्तों या फिर इस साइड से। अगर बीफ चली जाती है तो दोस्तों या तो हमारा फिर ये वाला सेक्शन शॉर्ट है या फिर ये वाला सेक्शन शॉर्ट होता है दोस्तों। तो अगर बीफ नहीं आती तो आपने क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले इस ट्रक कैपेसिटर को चेक करना है दोस्तों। आपने जो F1 के पास लगा होता है C98 है दोस्तों, जो C98 को आप चेक करोगे, अगर ये शॉर्ट है तो आप इसको चेंज कर सकते हो, इसको हटा के देख लेना दोस्तों। इसको हटा दिया फिर भी आपको शॉर्टिंग दिखाई दे रही है तो आपने इस कैपेसिटर को चेंज करना है दोस्तों। जो हमारा C85 है दोस्तों, ये वाला दोस्तों, इसको हम निकाल देंगे दोस्तों, फिर शॉर्टिंग चेक करेंगे दोस्तों। अगर हमारी फिर भी शॉर्टिंग आ रही है तो हमारी पावर आईसी शॉर्ट है दोस्तों, इसको हम निकाल देंगे दोस्तों। दोबारा से फिर हम चेक करेंगे, यहाँ पर ये आपकी 99% तक शॉर्टिंग है दूर हो जाएगी दोस्तों। अगर फिर भी शॉर्टिंग आती है तो दोस्तों आपने क्या करना है, जो हमारी हेड की केबल लगती है उसको देखना है, आपस में कहीं जल के आपस में कोई शॉर्ट तो नहीं हो गया है। अगर शॉर्ट हो गया होगा तो उसके कारण भी हमारा बोर्ड है शॉर्ट हो जाता है दोस्तों। इस तरह करने से जो ये हमारी प्रॉब्लम होती है इस सेक्शन की 100% से सोल्व हो जाती है दोस्तों। अब बताता हूँ, अगर यहाँ से शॉर्ट है तो आपका ये वाला और ये वाला दोस्तों, दोस्तों इस वाले सेक्शन को हटाने के लिए आपने ये वाला कैपेसिटर हटाना पड़ेगा, सी एटी सिक्स है जो, इसको हम हटा सकते हैं और इसके बाद हम शूटिंग चेक करेंगे दोस्तों। अगर फिर भी हमें बीफ नज़र आ रही है तो हमें जो सी ट्वेंटी एट है ये वाला, इसको हटाना है दोस्तों। हमारी 98 तक जो शॉर्टिंग है वो दूर हो जाएगी दोस्तों, इन्हीं के कारण ही शॉर्ट होता है दोस्तों। अगर फिर भी आपको बीफ नज़र आ रही है, सबसे पहले आपने ये आईसी को रिमूव करना है, फिर दोबारा से चेक करना है। फिर भी नज़र आ रही है दोस्तों तो आपने ये आईसी को रिमूव करना है इसको। ये जो 100% हमारी शॉर्टिंग दूर हो जाएगी दोस्तों। दोस्तों किसी किसी केस में ये वाला कैपेसिटर भी हमारा लीकेज हो जाता है, जो ये आईसी के पास लगा होता है, तो आपने इस कैपेसिटर को भी आपने चेक कर लेना है दोस्तों। अगर ये भी लीकेज होगा तो भी हमारा बोर्ड है शॉर्ट हो जाता है दोस्तों। जो हमारी 40 वोल्ट होती है दोस्तों, जो शॉर्ट होती है, तो इन्हीं के कारण से शॉर्ट होती है, इसके सिवा कोई भी कारण नहीं होता दोस्तों। और जो ये मॉसफेट आपने चेंज करने हैं, ये मॉसफेट चेंज करने से पहले इस रेजिस्टेंस की वैल्यू भी आपने चेक कर लेनी है दोस्तों। दोस्तों इस रेजिस्टेंस को आप कई बार देखोगे, किसी पे लिखा होगा सिक्स आर एट, किसी पे होगा सिक्स आर नाइन, किसी पे होगा सिक्स आर सिक्स. आर का मतलब आपने पॉइंट लेके चलना है, इसका मतलब है सिक्स पॉइंट एट ओम का ये दोस्तों। अगर आपको सिक्स आर नाइन लिखाई दिखाई दे तो ये है सिक्स पॉइंट नाइन ओम का दोस्तों। आर का मतलब होता है होम, आप जहां पर भी आर दिखाई दे वहां पर आपने पॉइंट लगा देना है दोस्तों। रेजिस्टेंस के ऊपर भी मैं एक वीडियो आपको बताऊंगा, एसएमडी जो रेजिस्टेंस होते हैं उसकी वैल्यू आप किस तरह से निकाल सकते हो दोस्तों। दोस्तों ये करने से आप अपना कोई भी बोर्ड है रिपेयर कर सकते हो। इस तरह से आपकी शॉर्टिंग है दूर हो जाएगी दोस्तों और आपका बोर्ड है ऑन हो जाएगा। वो अपने कंपोनेंट्स हैं वो डाल देने हैं दोस्तों। एक और बात बता देता हूँ, अगर ये कैपेसिटर आपके पास अवेलेबल नहीं है दोस्तों, इन कैपेसिटर की जो ये वाला कैपेसिटर है ये और ये वाला कैपेसिटर है और जो इन आईसी के ऊपर भी लगे हुए हैं दोस्तों ये वाले कैपेसिटर, इनकी जगह पे आप एक ही कैपेसिटर लगा सकते हो, एक कैपेसिटर से भी काम चल जाएगा आपका। 100 वोल्ट और 1000 माइक्रोफेराइड का आपने कैपेसिटर लगा देना है। अगर ये वाले कैपेसिटर नहीं मिलते हैं तो आपने इस तरह का कैपेसिटर लगा देना है दोस्तों, जैसे ये कैपेसिटर है, इन कैपेसिटर से भी आपका काम चल जाएगा दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक्स।